हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है सॉल्यूशन। आज हम लाए हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन परीक्षा 2019 के विषय गणित का शिक्षण शास्त्र का प्रश्न पत्र। कोड है S seven, pedagogy of mathematics two. कुल प्रश्नों की संख्या है सत्रह, पूर्णांक है सत्तर, समय है तीन घंटे। परीक्षार्थियों के लिए निर्देश यह है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दें। प्रश्न पत्र दो खंडों में है, खंड अ और खंड ब। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। खंड अ में बारह लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, जिनमें से आठ प्रश्नों का उत्तर देना है। सभी पत्र प्रश्न के मान बराबर हैं और इनके उत्तर पचहत्तर से सौ शब्दों में देना है। खंड ब में पांच दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, जिनमें से किन्हीं तीन प्रश्नों का ही उत्तर देना है। उत्तर 200 से 250 शब्दों में देना है। किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग पूर्णतः वर्जित है। तो आइए देखते हैं प्रश्न। खंड अ लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर लगभग पचहत्तर से सौ शब्दों में दे। इस खंड में बारह प्रश्न दिए गए हैं, किन्हीं आठ प्रश्नों के ही उत्तर देना है। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। प्रश्न एक, बच्चों में संख्या की अवधारणा किस प्रकार विकसित होती है, उदाहरण के साथ समझाएं। प्रश्न दो, शून्य की अवधारणा को बच्चों को कैसे समझाएंगे, उल्लेख कीजिए। प्रश्न तीन, समानुपात क्या है, उदाहरण देते हुए समझाइए। प्रश्न चार, अगर कोई शिक्षार्थी मौखिक रूप से किसी सवाल को आसानी से हल कर पा रहा है या रही है, लेकिन लिखित रूप में कठिनाई आ रही है, तो बताइए कि इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। प्रश्न पाँच, प्रतिशत क्या है, वर्ग कक्ष में इसकी अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए दैनिक जीवन के किन्हीं दो उदाहरणों उदाहरणों का उल्लेख कीजिए। प्रश्न छः, अपने दैनिक जीवन में उपयोग में ली जाने वाली किन्हीं दो वस्तुओं का उदाहरण देकर उनके ज्यामितीय विशेषताओं को लिखें। प्रश्न सात, मूर्त से अमूर्त की संकल्पना की समझ के लिए बीजगणित के दो उदाहरण दीजिए। प्रश्न आठ, प्रारंभिक विद्यालयी स्तर पर इबारती सवालों को हल करने में क्या-क्या कठिनाई आती है, उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। प्रश्न नौ, चतुर्भुज के विभिन्न प्रकारों की चर्चा रचना करते हुए उनकी ज्यामितीय गुणों का उल्लेख कीजिए। प्रश्न दस, गणित शिक्षण के दौरान सतत एवं व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है, स्पष्ट कीजिए। प्रश्न ग्यारह, परिमेय और अपरिमेय संख्याओं को उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए, इन्हें रेख संख्या रेखा पर भी निरूपित कीजिए। प्रश्न बारह, वर्तमान समय में गणित शिक्षण की कौन-कौन सी प्रमुख चुनौतियां हैं, उल्लेख कीजिए।
खंड ब, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर लगभग 200 से 250 शब्दों में दें। इस खंड में पाँच प्रश्न दिए गए हैं। परीक्षार्थी किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दें। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। प्रश्न तेरह, मान लीजिए कि आपके विद्यालय के पुस्तकालय में 450 गणित की 300 पर्यावरण अध्ययन की 600 विज्ञान की 750 सामाजिक विज्ञान की 900 भाषा की और 450 सामान्य ज्ञान की पुस्तकें हैं। इन आंकड़ों को दंड आलेख या पाई चार्ट बनाकर दर्शाएँ। प्रश्न चौदह, प्रारंभिक स्तर पर गणित के आकलन मूल्यांकन में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। प्रश्न पंद्रह, परिमाप तथा क्षेत्रफल की अवधारणा को वर्ग कक्ष में स्पष्ट करने के लिए किसी एक अधिगम सारणी का उल्लेख करें। अधिगम सामग्री का उल्लेख कीजिए। प्रश्न सोलह, अनुपात एवं समानुपात की अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए उदाहरण दीजिए। इस अवधारणा को बच्चों के दैनिक जीवन में किस प्रकार उपयोग, किस प्रकार प्रयोग करते हैं? प्रश्न सत्रह, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखिए। क, गणित में मनोरंजन, ख, घात एवं घातांक, ग, भिन्न के विभिन्न विविध प्रकार, घ, बीजीय व्यंजक का निर्माण। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।